पूजा कैसी होनी चाहिए? पूजा किस परकार से होनी चाहिए? और पूजा कितने परकार की होती है? और हमें पूजा किस भाव से करनी चाहिए? कैसे करनी चाहिए जिससे की हमारी पूजा जो है, हमारी अराधना जो है, उससे इश्वर अतिसी गरता के साथ परसन हो सके? तो पूजा जो होती है इस्वर की अराधना जो होती है वहें दो परकार से होती है एक सकाम पूजा एक दूसरी है निसकाम पूजा सकाम पूजा के अंदर आपकी कोई इच्छा है जब आज कल जो ज़्यादा चलन में जो पूजा पाट करे जाते हैं वहें सकाम पूजा में कर आदा हो गया है और सकाम पूजा को करने से आपको बहुत जल्दी लाब प्राप्त नहीं होता क्योंकि आप सकाम पूजा जब कर रहे होते हैं तो आप ईश्वर को किसी अपने कारे को करवाने के लिए अपनी कोई मन्नत है उसे मांगने के लिए ईश्वर से अपनी कोई प्रा पूजा कर रहे हैं आपको अच्छे स्वास्ते की आवज सकता है तो आप अच्छे स्वर की पूजा कर रहे हैं किसी भी देपता की पूजा कर रहे हैं आपको अन्य किसी वैभव की आवज सकता है तो उसके लिए आप पूजा कर रहे हैं तो इसे कहा जाता है सकाम पूजा और सकाम पूजा में कहीं ना कहीं आपका लोब आपका लालच आपका कोई ना कोई कार्य जोड़ा होता है तो इस सकाम पूजा को करने से आप इसुवर को जब ही याद कर रहे हैं जब आपको इसुवर की आवज सकता हो रही है तो आप अपने उद्देश से के लिए इस्वर के पूजा कर रहे हैं और जो दूसरी परकार के पूजा होती है इसे निश्काम पूजा होती है यह निश्काम पूजा सरफ स्रेष्ट मानी जाती है क्योंकि इस मैं जो भी इस्वर के अराधना करता है इस्वर के उपासना करता बगवान की पूजा करता है तो उसके मन में एक भाव होता है कि वह इसवर से अपनी पूजा के लिए अपनी अराधना के बदले अपने जब के बदले अपनी तपस्या के बदले वह इसवर से कुछ नहीं चाहता इसवर से कुछ नहीं मांगता उसका एक मन में यह भाव होता ह कि इस्वर ने मुझे इस संसार के अंदर जनम दिया है इस्वर ने इस संसार में मुझे यह जीवन दिया है तो इस जीवन में मेरा भी अपना धरम है कि मैं इस्वर की अराधना करूं और इस्वर की पूजा करूं और इस्वर को सदैव ही याद करूं और आपकी यह निस्काम पूजा जो होती है आप अगर ये पूजा निसकाम जो कर रहे हैं इस निसकाम पूजा से आपको जो सकाम पूजा के बतले बहुत जल्दी ही आपको जो मन में इच्छाएं होती है वह बिना मांगे ही आपको सोयत ही मिल जाती है क्योंकि इसवर जो है एक पिता है पिता को सदैव ही पता होता है कि मेरी संतान के पास किस चीज की आवश्चता है मेरे संतान के मन में क्या है मेरी संतान को कौन सा कर्ष्ट है और जब कोई भी प्राणी इसवर की कर्ष्ट में होते हुए भी अगर बिना मांगे निसकाम किसी भी काम की इच्छा के बिना वै उसकी अराधना करता है तो इस वर इस से अतिसीगर परसन होता है तो और बहुत जल्दी ही उसकी जो भी दुख होते हैं जो भी कष्ट होते हैं और वह बहुत जल्दी ही पूर्ण रूप से कष्ट समाप्त हो करके वै शुक की और अपसुयमती ही चला जाता है जबकि सकाम पूजा में, सकाम पूजा में, आज तो सकाम पूजा इस परकार की हो गई है, कि व्यक्ति 20 रुपे अगर मंदिर में चड़ाएगा, तो वह पूरी दुनिया मांग लेगा, और वह 20 रुपे भगवान को देगा, तो काम होने के बाद, तो यह पूजा कहां है, यह तो व्यपार है, अरे हम इसवर से व्यपार करने चले हैं, इसवर से हम कैसे व्यपार कर लेंगे, इसवर के तो हम प्राथना कर सकते हैं, इसवर के हम अराधना कर सकते हैं, तो जो सकाम पूजा होती है, यह एक व्यपार का रूप होती है, इसलिए यह ज़्यादा फलित नह और आपके कारे सुएत ही पून होने लगते हैं वह बिना मांगे देता है क्योंकि इसवर को से हमें कुछ मांगने की आवश सकता ही नहीं पड़ती इसवर सुएम जानता है कि यह मेरी अराधना कर रहा है या मुझे याद कर रहा है तो इसे किस चीज की आवश सकता है एक पित अपने संतान को जब तक लालन पालन करता है और जब तक वह जीवित रहता है वह अपने संतान की हर एक इच्छा पून करना चाता है और पून करता है अपने योग गता के अनुसार तो इसी परकार जो इसवर है वह भी जगत का पिता है तो उसको सब की ख़वर है और सब की सूचना है कि इसे कौन सी आवश्चता है तो वह बिना मांगे ही आपकी सभी आवश्चताओं को पूर्ण कह कर देता है इसलिए हमारे समाज के अंदर एक कहवद भी कही गई है कि मांगे मिले न भी बिन मांगे मोती मिले तो यह कहवद इसी लिए निस्काम पूजा के लिए कही गई है कि आप इस्वर की अराधना करना चाहते हैं आप यह चाहते हैं कि इस्वर मुझे पर बहुत जल्दी से परसन हो और मेरे कार्यों में इस्वर का असिर्वास सदेब जल्दी से जल्दी हो तो आप अपनी पूजा राधना को निश्काम करना शुरू कर दीजिए अपना धर्म मान कर करना शुरू कर दीजिए आपके सारे मनुरत अतिसी गृता के साथ पूरे हो जाएंगे इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नई विषय के साथ एक नई जानकारी के साथ तब तक आप हमारा ट्रू मीडिया जोती सुविग्यान को लाइक सेर कमेंट करना न भूलें और हमारे दुवार यह जानकारी आपको कैसी लगी इस विशाय पर कमेंट करना भी ना भूलें हर हर महादेव